BSE के बाद क्या करें? क्या career options होंगे? क्या तुरन जॉब मिल सकती है? या हमें कुछ और course करना पड़ेगा? कौन सा एक्जाम देने से अच्छी जॉब मिलेगी? इन सारी चीजों के बारे में हम detail में discuss करेंगे. अगर आपने BSE biology से कर रखा है तो आप इस वीडियो को last तक करेंगे कि आपको आगे क्या करना है? चलो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो हेलो एवरीवन, वेलकम टो स्पार्क अप क्लास इस सुमा नियादर. आज हम बात करेंगे कि अगर आपने BSE biology के field से कर रखा है तो आप आगे क्या कर सकते हो? क्या-क्या career options आपके लिए हैं? देखो, तीन-चार तरह के career options आपको बिलेंगे. पहली बात, teaching field में चले जाओ, professor बन जाओ, तीसरी बात, आप government job में जा सकते हो, चौथी चीज आप direct job के field में जा सकते हो. तो जिन लोगों को तुरन जौब चाहिए, वो चौथी वाले category में आएंगे. तो मैं one-by-one इन चार category की बात करूँगे, और कौन सा आपके लिए best रहेगा, किस condition में, वो भी मैं आपके लिए बात करूँगे. चीक है? तो चलो, स्टार्ट करते हैं. देखो, teacher अगर आपको बनना है, तो सीधी से बात यह है, कि BSE करने के बाद आपको B.A.D. या D.L.A.D. करना पड़ेगा. अगर आप primary level के teacher बनना चाहते हो, तो आप D.L.A.D. करोगे. अगर आप primary से upper level, याने कि 6th, 7th, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th इतने तक के teacher बनना चाहते हो, तो आपको B.A.D. करना पड़ेगा. चीक है? पहले तो यह था कि B.A.D. वाले primary level को भी पढ़ा सकते हैं, पर अभी recent news आई है कि B.A.D. वाले अप primary level को नहीं पढ़ा सकते हैं, चीक है? तो अगर आपको primary 1 से लेकर के 5th class तक के बच्चों को पढ़ाना है, तो आप D.L.A.D. करोगे, otherwise आप B.A.D. करोगे, चीक है? तो B.A.D. करने के बाद आपको क्या करना होगा? B.A.D. करने के बाद या D.L.A.D. करने डिरेक्ट अप्लाई करके आपका teaching में आपका selection हो जाएगा. या फिर दूसरा option बचता है B.A.D. वालों के तो सिर्फ एक ही option था. B.A.D. वालों के लिए दूसरा option बचता है कि T.G.T. कर ले हो. T.G.T. अपने subject से होता है, जिससे आपने biology से किया है, तो biology से आपको T.G.T. का आप teacher बन सकते हो. ठीके? यहाँ पे खतम होता है आपका B.A.D. वाला. अब अगर आपको 6th, 8th class से upper level तक का teacher बनना है, तो आपको MSC करना पड़ेगा. MSC करने के बाद आप PGT exam दोगे, तो 8th से लेकर के 12th तक के बच्चों को आप पढ़ा सकते हो. PGT exam के थो. ठीके? तो यह हो गया teacher वाला field. Second बात करते है professor. अगर आप professor बनना चाहते हो, professor मतलब जो degree college वगरा में पढ़ाते है, अगर आप professor बनना चाहते हो, तो आपको B.A.C. के बाद MSC करना पड़ेगा. MSC करने के बाद एक NET का exam होता है, CSIR NET. ठीक है? आपके लिए CSIR NET होगा, क्योंकि आप biology से हो और बाकी लोगों के लिए UGC NET होता है, जो science field से नहीं होते हैं. तो आप CSIR NET पे focus करोगी. ठीक है? तो CSIR NET exam देने के बाद, आप assistant professor बन जाते हो directly. किसी भी degree college में, आप assistant professor के तरह teaching कर सकते हो, salary आपके 40,000 अबब रहने वाली है. और आप साथ-साथ अपना PhD भी कि PhD होती है. PhD हो जाने के बाद, आप professor के तरह act कर सकते हो, और वहाँ पर 1,00,000 तक कि आपकी income हो सकती है. ठीक है? तो यह beneficial है आपके लिए, आपकी आप net qualify करके assistant professor बनो, उसके बाद फिर आप professor बन जाओ PhD करके. तो यह तो best है. बेस्ट करने के बाद, अगर आप किसी लाइन म family का कोई pressure नहीं है, तो मेरा suggestion यही होगा कि आप professor वाली line में जाओ. चीक है? और अगर आपके पास average time है ना बहुत कम, ऐसा नहीं कि urgent में तुरंथी job चाहिए, या फिर बहुत जादा time है कि PhD तक कर सके, तो आप beach का रास्ता आपना सकते हो, teacher वाला field में जा सकते हो, B.A. वाल करनी पड़ती है, बाकी में आपको थोड़ी कम करोगे तब भी चल जाएगा, चेक है? तो आपको यह सब करना पड़ेगा, और तीसरी बात आजाती है आपके government job के, बहुत सारे government job ऐसे हैं, जो आपको B.A.C. के level पे देते हैं, जैसे कि मालो U.P.A.C. ही आपको करना है, यह तो आपको U.P.A.C. करना है, यह बैंकिंग जॉब में जाना, अगर आपका Math 12 में रहा है, तो आप इसमें जा सकते हो, बैंकिंग के जॉब में जा सकते हो, या फिर आप ड्रग इंस्पेक्टर बन सकते हो, या फिर आप क्वालिटी कंट्रोल ओफिसर बन सकते हो, ऐसे जॉब के लिए कई जगे पर आपको Maths मांगता है, तो आपको देख के अपलाई करना पड़ेगा, लेकिन Forest Department की जॉब के बात करो, SSC, CGL की बात करो, तो यह सारे में Biology भी एक्सेप्टेड है, तो आप इसमें जा सकते हो, तो गॉर्मेंट जॉब का एक वास्ट केटेगरी ह उसको कभी और डिसकस करेंगे, अगर आपको इसमें इस बारे में Total Detail में चाहिए, तो आप कॉमेंट्स में मुझे मैं मैं इसमें Total Detail में वीडियो बना दूगी, गॉर्मेंट जॉब के बहुत सारी केटेगरी होती है, ग्रूप A, ग्रूप B, ग्रूप C, ग्रूप D, अगर आपको इसको कभी और डिसकस करेंगे, अगर आपको इसके बारे में जाना है, तो जरूर मुझे कॉमें जाना है, तो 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 मुझ तो आप जिदा सिदा क्या कर सकते हो, आप अप्लाई कर सकते हो जौब के लिए, बहुत सारे फिल्ड है जहांपे आप अप्लाई कर सकते हो, for example, मैं खुद भी बाइजूस में टीचर हूँ और मैं भी ग्राजुएट हूँ, तो मैंने बाइजूस के लिए अपलाई किया था, वेदान्तू, बाइजूस और अनकैडमी, ऐसे बहुत सारे एजुकेशन के प्लैटफर्म है, वहाँ पे आप अपलाई कर सकते हो, अपलाई मैं इंग्लिश के कोई जरुवत नहीं है, आपकी इंटरनेट कनेक्टिवटी प्रॉपर होने चाहिए, आप वाइफाई वगरा लगवा सकते हो अपने घर पे, बाकि कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी, इसके लिए अगर आपको गाइडलाइन चाहिए कि कैसे मैंने तो यान अकैडमी किसी में भी स्टार्ट करना है, तो मुझे बता सकते हो, मैं उसके लिए आपको हैंप करोगी, ठीक है, दूसरा आपके पास जॉब अपरचिनिटी यह है, कि अगर आपके घर के आजपास, या अगर आप शिफ्ट हो सकते हो तो और अच्छी बात है, अग आपको 10,000 से 15,000 तक के जॉब मिल जाएगी, आप जू में या बोटैनिकल गार्डन में ऐसी जगों पे आप अपलाई कर सकते हो, ठीक है, ओलाइन भी बहुत सारी ऐसी वेब साइट है, जिन पे अपना रेजियूम बना करके अपलोड करो, और जॉब आते ही आपका फोल नमबर, इमेल, आईडी, आपकी क्वालिफिकेशन, सारी एक पेज में लिखी होती है, उसी को हम रेजियूम कहते है, रेजियूम बना के रखो, जहां कभी भी जॉब के लिए अपलाई करोगे, तो यह रेजियूम काम में आएगा, तो रेजियूम बना के तीसरी बात, आप किसी आस पास में कॉलेज में एज़ टीचर वर्फ कर सकते हो, ग्राजुएट के बेसिस पे बहुत सारे टीचर आप्ट किये जाते हैं, तो आप एज़ टीचर अपलाई कर सकते हैं, तो यह सारे क्विक जॉब की टेक्मीक है, और अगर आपने कोई डिप करते रहना, सिर्फ जॉब के पीसे मत रहना, क्योंकि 10-15,000 से जिन्दगी तो चलने वाली है, है ना, कुछ एक्जाम आपके लिए बने हैं, जैसे कि CET, PG की बात करो, IIT जैम की बात करो, तो यह कुछ ऐसे एक्जाम से, जो मितलब CET, PG तो बहुत टफ नहीं पढ़ता, ले बहुत कम सीट्स है इसकी, लेकिन अगर आप यह एक्जाम देते हो, और आप इससे MSC करते हो, तो आपको स्कॉलर्शिप भी प्रवाइड की जाती है, IIT जैम से अगर MSC करते हो, तो आपको IIT कॉलेच से MSC करने मिलता है, और दो साल का MSC के बाद आपकी 40-50,000 से उपर तक क जाब लगती है, ठीक है, तो बहुत अच्छा कोर्स रहता है वो, और आप MSC कर रहे हो, उस दोरान भी आपको 12,000 से लेकर के 30,000 तक आपको स्कॉलर्शिप दी जाती है, मन्थली, ठीक है, तो यह आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा अगर आप कर पाओ, और अगर आप I qualification जब बढ़ जाएगी, once आप master कर लेते हो, master करने के बाद आपके लिए job opportunities और बढ़ जाती है, तो मेरा suggestion रहेगा कि अगर आपको urgent job के जरूरत है भी, तब भी उसे part-time में करना, full-time में मत करना, जिकि उतने से आपकी जिंदगी नहीं चलेगी, साथ-साथ में कोई ना कोई course करते रहना, तो यह सब मेरा suggestion रहेगा आप सब के लिए, I hope आपको मेरा suggestion person दाया होगा, कोई दिकत, कोई परिशानी आती है, किसी भी चीज़ के बारे में और detail में आपको knowledge चाहिए, तो description में, sorry, comment में आप मुझे mention करना, मैं हमेशा आपके help ले तयार हूँ, okay, so wish you all the best, मलते है नेक्स वीडियो में